सो है गाइस, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं niyo global zero balance saving account के बारे में। आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप niyo global zero balance saving account को घर बैठे ऑनलाइन किस तरह से open करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपको इसका बेनिफिट्स बता देता हूं। तो इसमें आपको ZERO Forex चार्ज लगता है, उसके बाद फ्री यहाँ पर इंटरनेशनल एंड domestic यहाँ पे जो airport lounge access है वो आपको बिल्कुल फ्री मिलता है। उसके बाद इसमें आपको इंटरनेशनल वीजा का debit card मिलता है और इस अकाउंट में आपको 5% का यहाँ पे पर एनुअल interest भी मिलता है। तो इस वीडियो में आपको लाइव यहाँ पे niyo global zero balance saving account को open करके दिखाऊंगा। तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हमारे चैनल पे आपको हमेशा इसी तरह की वीडियो मिलती रहती है। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। Niyo global account open करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल के प्ले स्टोर से niyo global ये जो एप्लीकेशन है इसको आपको इंस्टॉल करना होगा। इंस्टॉल करने के बाद सिंपली आप इसको यहाँ पर open करेंगे तो कुछ इस तरह से आपको इसका इंटरफेस यहाँ पे देखने को मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे बताया जा रहा है the best travel card for international travellers, ठीक है। और यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ बताया जा रहा है कि यहाँ पर इंटरनेशनल स्पेंड करने पर आप यहाँ पे 3 से 5% यहाँ पे मतलब बचा सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो इसमें आपको फ्री airport lounge access भी आपको इसमें मिलेगा। उसके बाद इस तरह से करेंगे तो यहाँ पे देखेंगे यहाँ पर आपको और भी इसकी डिटेल्स दी गई है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे देखेंगे तो इंटरेस्ट फ्री यहाँ पे एटीएम विड्रॉल्स भी इसमें आपको मिलेगा। नीचे यहाँ पे देखेंगे तो गेट स्टार्ट का एक ऑप्शन मिलेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद ये आपसे कुछ लोकेशंस की परमिशन मांगेगा तो इसको आप यहाँ पे अलाउ कर देंगे। अब यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना होगा। उसके बाद नीचे यहाँ पे टर्म एंड कंडीशंस को यहाँ पे टिक करेंगे और यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा तो उसको यहाँ पे डालकर वेरीफाई करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो ये पूछ रहा है कि अगर आपको इसके अपडेट व्हाट्सएप पे चाहिए तो यहाँ पे यस करेंगे, नहीं चाहिए तो यहाँ पे लेटर करेंगे, ठीक है। तो इसको हम यस करते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको अपने जीमेल अकाउंट से कंटिन्यू करना होगा तो यहाँ पे कंटिन्यू विथ गूगल इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद जितने भी अकाउंट आपके मोबाइल में होंगे ईमेल के वो आपको यहाँ पे शो हो जाएंगे। तो जिस अकाउंट से आप लॉगिन करना चाहते हैं उसको यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो स्टार्ट अकाउंट क्रिएशन का ऑप्शन आएगा, आप इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आप अपने Pan card का नंबर डालेंगे। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे जो आपका Pan card का डिटेल्स है वो यहाँ पे आ जाएगा। अगर आपका सारा डिटेल्स सही है तो यहाँ पर आप यस this is मी इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको अपने aadhar card का नंबर डालना होगा। अगर आप अपने aadhar card का नंबर नहीं डालना चाहते तो यहाँ पर स्कैन आधार क्यूआर का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ से आप अपने आधार का क्यूआर स्कैन कर लेंगे तो जो भी आपके आधार का डिटेल्स यहाँ पर आ जाएगा। तो यहाँ पे हम अपने aadhar card का नंबर डालेंगे। उसके बाद यहाँ पे टर्म एंड कंडीशंस यहाँ मिलेगा, इसको टिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे। उसके बाद आपके aadhar card के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी जाएगा तो उसको आप यहाँ पे डालेंगे। उसके बाद वेरीफाई वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपके आधार कार्ड डिटेल्स यहाँ पर ले आएगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर आपको कंफर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको पासवर्ड वेरिफिकेशन के लिए आएगा तो यहाँ पर आप यहाँ पे फाइल नंबर अपना डालेंगे।
जो फाइल नंबर होता है वो आपके पासपोर्ट पर यहाँ पे रहता है, नीचे यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है, इस तरह से नंबर होता है। तो इसको आपको यहाँ पे डालना पड़ेगा। उसके बाद डालने के बाद आप यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे। जैसे आप यहाँ पे वेरीफाई वाले ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कुछ प्रोसेसिंग लेगा और यहाँ पे जो आपका डिटेल्स होगा वह पासपोर्ट से आपके ये ले लेगा, ठीक है। अगर ये सब डिटेल सही है तो यहाँ पर आप यस करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे फेस मैच के लिए आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ओपन कैमरा के ऑप्शंस पे क्लिक करना होगा। उसके बाद आपके मोबाइल का कैमरा ओपन होगा तो वहां पर अपनी एक सेल्फी लेंगे। यहाँ पे देखेंगे तो बता रहा है कि यहाँ पे किस तरह से आपको सेल्फी लेना है। जिस रूम में आप सेल्फी लेंगे वहां पे लाइट होना चाहिए, ठीक है। और यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ बताया जा रहा है कि आपको बिल्कुल अच्छी तरह से यहाँ पे फोटो को लेना है, आपको चश्मा नहीं लगाना है और ना ही अपने सर के ऊपर टोपी लगाना है, ठीक है। अब लेने के लिए यहाँ पे ओपन कैमरा पर क्लिक करेंगे, कैमरा ओपन होगा, वहां पर अपनी एक सेल्फी लेंगे। तो चलिए इसको हम यहाँ पर सेल्फी अपना ले लेते हैं। अब उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे कुछ आपको अपना डिटेल्स डालने के लिए आएगा। तो यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको अपने फादर का नाम डालना है, यहाँ पे मदर का नाम डालेंगे, यहाँ पे पैलेस ऑफ बर्थ में जहाँ पर भी आपका जन्म हुआ है वहां का नाम डालेंगे। उसके बाद यहाँ पे मैरिटल स्टेटस आप सेलेक्ट करेंगे, आप सिंगल है, मैरिड है या अदर्स है, जो भी है यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको प्रोफेशनल यहाँ पे आपको डिटेल्स डालना होगा, यहाँ पे अपना जो इनकम रेंज है वो सेलेक्ट करना होगा, यानी कि आपका इनकम रेंज कितना है। उसके बाद यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट टाइप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो कार्ड डिलीवरी एड्रेस के बारे में पूछ रहा है, तो यहाँ पे जो आपके aadhar card पर एड्रेस होगा वो आ जाएगा। अगर आप उसी एड्रेस पर मंगाना चाहते हो तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, उसके बाद नेक्स्ट करेंगे। अगर आप दूसरा डालना चाहते हो तो ऐड न्यू एड्रेस के ऑप्शन पे क्लिक करके दूसरा भी एड्रेस डाल सकते हैं। तो हम इसी एड्रेस को रखेंगे। चलिए हम यहाँ पे नेक्स्ट करते हैं। जैसे आप नेक्स्ट वाले ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको अपना जो एड्रेस है, डिटेल्स है, उसको यहाँ पे कंफर्म करना होगा। अब यहाँ पे देखेंगे नीचे कंफर्म का ऑप्शन आएगा, आप इस पर क्लिक करेंगे। अब उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो नॉमिनी का डिटेल्स पूछ रहा है, तो आप जिसको नॉमिनी बनाना चाहते हैं उनको यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे, यानी नॉमिनी आपके क्या है, फादर है, मदर है, जो भी है यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। नॉमिनी का यहाँ पे नाम डालेंगे, उनका डेट ऑफ बर्थ डालेंगे। उसके बाद ऐड नॉमिनी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे इसका टर्म एंड कंडीशन आ जाएगा, यहाँ पे आप टिक करेंगे और I accept के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो हमारा जो अकाउंट यहाँ पे रेडी हो चुका है। अब हमको यहाँ पर एक पासकोड यहाँ पे सेट करना होगा, ठीक है। यानी जब हम इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो उसी पासकोड को डालकर यहाँ पे लॉगिन करेंगे। तो आप यहाँ पर सेट पासकोड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको सिक्स डिजिट का यहाँ पे एक पासवर्ड यहाँ पे सेट करना होगा। तो यहाँ से नीचे से आप नंबर डालकर अपना पासकोड को सेट करेंगे और यहाँ पे कंफर्म करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो अगर आपके मोबाइल में टच आईडी होगा, फिंगरप्रिंट होगा, तो उसके लिए पूछ रहा है। तो अगर आप सेट करना चाहते हैं तो सेट टच आईडी के ऑप्शन पे क्लिक करना चाहते हैं, नहीं करना चाहते हैं तो लेटर करेंगे। अब जो पासकोड आपने बनाया है उसको आप यहाँ पे डालेंगे, उसके बाद दोबारा से यहाँ पे कंफर्म करेंगे। अब यहाँ पे देखेंगे तो niyo global में यहाँ पे जो अकाउंट है ओपन हो चुका है, लेकिन इसका जो डेबिट कार्ड है वो लेने के लिए आपको यहाँ पे पांच हजार रुपये अपने अकाउंट में ऐड करके रखने होंगे।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे जो एरो वाला ऑप्शन है आप इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो ऐड मनी करने के लिए आएगा, तो यहाँ पे आपको अपने पाँच हजार रुपये यहाँ पे ऐड करना होगा। उसके बाद जो ये डेबिट कार्ड है वो आपको दे दिया जाएगा। तो ऐड मनी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आप अमाउंट डालेंगे। आप यहाँ पे यूपीआई या फिर किसी तरह से यहाँ पे पेमेंट कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे पाँच हज़ार डाल दिए। उसके बाद नीचे यहाँ पर ऑथराइज ट्रांसफर के ऑप्शंस पे क्लिक करना होगा। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे क्यूआर कोड आ जाएगा, आपको इसको स्कैन कर कर पेमेंट को कंप्लीट करना होगा। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो फंड ऐड सक्सेसफुल यहाँ पर हो चुका है, यानी कि हमारा जो पैसा है यहाँ पे सक्सेसफुल ऐड हो चुका। अब नीचे यहाँ पे आपको डन वाले ऑप्शंस पे क्लिक करना होगा। अब यहाँ पे देखेंगे तो हमारे अकाउंट में पांच हजार रुपए ऐड हो चुके हैं। और यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे जो हमारा सिग्नेचर यहाँ पे कार्ड है, डेबिट कार्ड है वीजा का, वो यहाँ पे ऑर्डर होने के लिए आ गया। अब यहाँ पर एरो वाले ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपका एड्रेस आ जाएगा, जिस एड्रेस पर आप इस कार्ड को लेना चाहते हैं, ठीक है, इसी एड्रेस पर आपका ये कार्ड आएगा। अब नीचे यहाँ पर आप कंफर्म वाले ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे। अब उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो जो हमारा कार्ड है वो यहाँ पे सक्सेसफुल ऑर्डर हो गया। अब ये 10 से 15 दिन के अंदर ही हमारे एड्रेस पे आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद इस अकाउंट का इस्तेमाल आप 101 कंट्री में कर सकते हैं। आप जिस देश में जाएंगे वहां पर जो करेंसी है वहां पे आप पेमेंट कर सकते हैं इस अकाउंट से, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो इस तरह से आप niyo global account को ओपन कर सकते हैं। सो I hope कि आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। लेकिन अगर आपके मन में कोई कंफ्यूजन हो या अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं तो आप हमसे वीडियो के नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।